नमस्कार दोस्तों, मैं ऋतुराज आप सभी का अपने YouTube channel Kites Coaching Classes में हार्दिक स्वागत करता हूं। Kites Coaching Classes, एक कदम भविष्य की ओर। सबसे पहले मैं माफ़ी चाहूँगा, काफ़ी समय से मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया, पर आज से हम कंटिन्यू वीडियो अपलोड करेंगे। तो हमारा टॉपिक चला था शिमला। शिमला की हमने कौन कौन सी रियासतें, कुछ रियासतें कर ली थी, जैसे आ, लास्ट रियासत जो की थी कोटी की थी, भज्जी की थी। तो भज्जी के संस्थापक कौन थे? चारू या चिरू। और जो कोटी थे उसके संस्थापक चिरू के भाई कौन? चंद्र थे। तो आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? आज हम शुरू करेंगे Kumarsen के बारे में। ठीक है, Kumarsen. तो Kumarsen के संस्थापक कौन थे? Kumarsen, क से Kumarsen, क से कीरत सिंह। कौन? कीरत सिंह। ठीक है, कीरत सिंह कहां से आए थे? ये आए थे बिहार। बिहार की कौन सी जगह से? बिहार के गया से। ठीक है, कीरत सिंह जब कहाँ आए? कीरत सिंह ने किस रियासत, किस ठकुराई की स्थापना की थी? Kumarsen की। तो एक बात मैं बता दूं, Kumarsen कीरत सिंह से पहले किसके अधीन था? तो Kumarsen कोटेश्वर देवता। कौन से? कोटेश्वर, कोटेश्वर देवता के अधीन था। ठीक है, अब क्या हुआ, जब आ, कीरत सिंह Kumarsen आए तो उस समय Delath रियासत थी एक। Delath में एक सामंत थे जिनका नाम था भंबूर भंबू राय। हाँ जी, भंबू राय। तो क्या हुआ, जो कीरत सिंह थे उन्होंने बम्बू राय को हराया और जो कौन कौन से क्षेत्र, Kumarsen हो गया, Kotkhai हो गया, Delath हो गया, ठीक है, कोटगढ़ हो गया और Khaneti, इन क्षेत्रों पर अपना अधिकार कर लिया और अपनी यानी कि जो एक छोटी सी ठकुराई ठकुराई थी उसे स्थापित कर लिया। अगले जो राजा हुए, और एक और बात बता दूं, जो बम्बू राय सामंत था इसे क्या कहा जाता था? इन्हें मवाना कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मवाना। ठीक है, अब कीरत सिंह के बाद जो अगले राणा हुए उनका नाम था पहाड़ सिंह। क्या नाम था? पहाड़ सिंह। तो पहाड़ सिंह ने क्या किया, जो गिरी नदी के किनारे एक ठाकुर था जिसका नाम था जनोल, जनोल ठाकुर को हराकर जो उसके अधीन कुछ गांव और क्षेत्र थे उनके ऊपर आधिपत्य कर लिया था। वो क्षेत्र कौन कौन से? चंगाव, ठीक है, एक दूसरा क्षेत्र था शर्मला, शर्मला और एक और क्षेत्र था धार, धार और गठान। इन क्षेत्रों पर यानी कि अपना आधिपत्य कर लिया था पहाड़ सिंह ने। पहाड़ सिंह के बाद जो नेक्स्ट राजा हुए, नेक्स्ट राणा बोल सकते हैं आप, जिसका नाम था जोरावर, जोरावर सिंह। ठीक है, जोरावर सिंह। तो जोरावर सिंह के समय क्या था, जोरावर सिंह के समय सिरमौर के एक राजा थे जिनका नाम था सुमेर प्रकाश, सुमेर प्रकाश। ठीक है, तो आप ऐसे ही बन सकता है कि Kumarsen के जोरावर सिंह के समय सिरमौर के कौन से राजा समकालीन थे, तो कौन थे? सुमेर प्रकाश। तो उस समय क्या हुआ था कि जो सुमेर प्रकाश ने क्या किया था, जो Kumarsen था इस क्षेत्र से कर लेना वसूल, कर वसूल करना शुरू कर दिया था। तो आप बोल सकते हैं कि जो सुमेर सुमेर प्रकाश थे किससे कर लिया था? जोरावर सिंह से। जोरावर सिंह कहाँ के थे? Kumarsen के थे। पर जब कर देने से बचने के लिए जोरावर सेन ने क्या किया, अपनी पुत्री का विवाह राजा के साथ कर दिया, सिरमौर के राजा के साथ कर दिया था। और पुत्री का नाम था सरतवंती। ठीक है, सरतवंती जो इनकी पुत्री थी उसका विवाह राजा Kumarsen के राजा सुमेर प्रकाश के साथ कर दिया था। उसके नेक्स्ट जो राणा हुए जिनका नाम था ज्योति सिंह। तो ज्योति सिंह के कार्यकाल में कुछ नहीं हुआ, इन्होंने सिर्फ एक काम किया था, इन्होंने घुंड के ऊपर, घुंड एक ठकुराई थी उसके ऊपर आक्रमण किया था। किसने? ज्योति सिंह ने। ज्योति सिंह के बाद जो नेक्स्ट हैं उनका नाम है पूर सिंह। क्या नाम है? पूर सिंह। जो अगले राणा थे उनका नाम था पूर सिंह। तो पूर सिंह के समय क्या हुआ कि सिरमौर, उस समय सिरमौर के जो राजा थे वो थे बुद्ध प्रकाश। अब Kumarsen किस लिए प्रसिद्ध था उस समय? कस्तूरी मृग के लिए। तो जब पूर सिंह बुद्ध प्रकाश के पास मिलने के लिए गए थे तो वो कस्तूरी मृग की पोटली साथ में लेके गए। मीन्स टू से आप बोल सकते हैं कि आ, मीट लेके गए। ठीक है, तो जैसे उसी समय जो सिरमौर का राजा बुद्ध प्रकाश था उसके पास जो मुगल राजकुमारी जहां आरा आई हुई थी, और जहां आरा को जब ये भेंट दी गई कस्तूरी मृग की, तो उन्होंने पेश यानी कि अपनी इच्छा जाहिर की कि मैं उस क्षेत्र में जाना चाहती हूँ, शिकार करना चाहती हूँ जिस क्षेत्र में ये कस्तूरी मृग होता है। तो इसके चलते इसके बाद क्या हुआ, जहां आरा Kumarsen आई और Kumarsen में कुछ समय के लिए रही। जब जहां आरा वापस गई तो उन्होंने पूर सिंह को क्या दिया, एक तलवार दी।
और साथ में दस हजार रुपए दिए। ठीक है, तो क्वेश्चन बन सकता है कि किस मुगल राजकुमारी ने आ, Kumarsen के किस राजा को, तो जहां आरा ने किस राजा को, किस राणा को, पूर सिंह को दस हजार रुपए और साथ में क्या दिया था, तलवार दी थी। किसके लिए? क्योंकि जो Kumarsen था वहां पे क्या था, कस्तूरी मृग पाए जाते थे जो राजकुमारी को बहुत पसंद आए थे। अगले राजा जो हुए अजमेर सिंह। तो अजमेर सिंह, तो जैसे हमने पढ़ा था कि कुल्लू के राजा मान सिंह को कहाँ बुलाया गया था, सिरगढ़ के किले में। क्यों बुलाया गया था? क्योंकि मान सिंह ने क्या किया था, बुशहर और Kumarsen के कुछ हिस्सों पे कब्जा कर लिया था। तो जिस समय बुलाया गया था उस समय जो राजा थे Kumarsen के वो थे अजमेर सिंह, क्योंकि मान सिंह का क्या था, प्रेम प्रसंग था किसके साथ, Kumarsen की रानियों के साथ। तो बुशहर और Kumarsen ने मिलकर एक षड्यंत्र रचा जिसमें मानसिंह को बुलाया गया, मानसिंह के ऊपर हमला किया गया। मानसिंह कहाँ हारा था? मानसिंह krangla, krangla में मानसिंह की हार हुई। और जब सब लौटाने की बारी आई तो इन्होंने अपनी जो इनके क्षेत्र कुल्लू के अधीन थे वो कुल्लू वासियों से वापस मांगे, ताकि वापस किस बेस पे मांगे थे कि आप अपने राजा का शव लो और हमारा क्षेत्र वापस करो। ठीक है, <clears throat> अब क्या हुआ, हुआ क्या था कि जो मानसिंह था, ठीक है, मानसिंह ने उस समय जो क्षेत्र हथिया लिए थे, कौन कौन से थे वो क्षेत्र, एक था पंद्रहवीस का क्षेत्र, कोठी का क्षेत्र, ठीक है, बलसन, Kumarsen और कोटगढ़, इन क्षेत्रों से जो मानसिंह था क्या वो क्या लिया करते थे, कर लिया करते थे। इस बात से परेशान होकर इन्होंने बुशहर के साथ मिलकर क्या किया था, मानसिंह के विरुद्ध षड्यंत्र रचा था। अगले राजा हुए दिलीप सिंह राणा। दिलीप सिंह राजा जो होते हैं वो किसके थे, जिनकी रियासतें थी, पर छोटी छोटी ठकुराइयों में क्या थे, राणा हुआ करते थे। तो अगले राणा थे दिलीप सिंह। तो दिलीप सिंह का एक भाई था जिसका नाम था राम सिंह। जब दिलीप सिंह गद्दी पे बैठे तो क्या था, Kumarsen दो गुटों में बंट गया था। एक गुट था दिलीप सिंह का और दूसरा गुट था राम सिंह का। जो राम सिंह का गुट था वो क्या चाहता था कि जो राम सिंह है उसे गद्दी पे बिठाया जाए। तो उन्होंने जो राम सिंह के गुट ने एक षड्यंत्र रचा जिसके चलते दिलीप सिंह को कहाँ भेज दिया, कुल्लू अभियान पे, ठीक है। और साथ ही साथ जो कुल्लू का राजा था उस समय उसको भी दिलीप सिंह के इस अभियान के बारे में सूचित कर दिया। और क्या हुआ, इस अभियान में दिलीप सिंह की मृत्यु हुई और मृत्यु होने के बाद राम सिंह को गद्दी पे बिठाया गया। जब राम सिंह गद्दी पे बैठे तो राम सिंह ने सबसे पहले क्या किया, अपने जो संबंध थे वो क्योंथल के साथ अच्छे बनाना शुरू किए। तो क्योंथल के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए राम सिंह ने क्योंथल के साथ जो Kumarsen की सीमा थी वो कहाँ स्थापित की थी, उस जगह का नाम था बीनू बाबली।
बीनू बावली। तो आप बोल सकते हैं कहाँ स्थापित की थी? बीनू बावली में, ठीक है। और उस समय क्या था, उस समय बुशहर के राजा कौन थे? बुशहर के राजा थे उगर से, आ, उगर सिंह। तो उगर सिंह ने क्या किया था, जो कौन थे, राम सिंह था, राम सिंह को कौन सा क्षेत्र गिफ्ट किया था? तो वो क्षेत्र था सूहल का क्षेत्र। मीन सूहल के क्षेत्र को जीतकर किसे दिया था? Kumarsen के राजा राणा राम सिंह को किसने दिया था? बुशहर के राजा उगर सिंह ने, ठीक है। उगर सिंह के बाद जो अगले, सॉरी राम सिंह के बाद जो अगले राणा हुए जिनका नाम था केहर सिंह। केहर सिंह बोल सकते हैं आप या केहरी सिंह बोल सकते हैं। तो केहर सिंह के समय क्या हुआ, गोरखाओं ने आक्रमण किया, ठीक है, गोरखाओं ने आक्रमण किया। तो आप बोल सकते हैं कि किस Kumarsen के किस राणा के समय गोरखाओं ने Kumarsen पर आक्रमण किया था, तो केहर सिंह के समय। तो केहर सिंह कहाँ भागकर कहाँ चले गए थे? कुल्लू चले गए थे। मीन्स इन्होंने कुल्लू में शरण ली थी, ठीक है, कुल्लू में शरण ली थी। और साथ ही साथ जब युद्ध खत्म हुआ, अंग्रेज गोरखा जो 1815 में हुआ था खत्म हुआ, और जो अंग्रेजों ने एक वादा किया था कि जो जो पहाड़ी राणा राजे हमारी हेल्प करेंगे उनका राज्य उन्हें वापस कर दिया जाएगा, तो 7 फरवरी 1816 को Kumarsen, आ, Kumarsen को सनद दी गई। और Kumarsen किसके अधीन रखा गया? Kumarsen बुशहर के। तो क्वेश्चन आ सकता है कि Kumarsen 1815 के युद्ध के बाद Kumarsen किसके अधीन था? तो Kumarsen बुशहर के अधीन था। उसके बाद जो अगला, सॉरी बुशहर के अधीन नहीं था, जो केहर सिंह था इसको सनद दे दी गई थी और बुशहर से मुक्त करवा दिया था। मीन्स टू से आप बोल सकते हैं कि जो बुशहर पहले Kumarsen बुशहर के अधीन था, पर जैसे ही युद्ध खत्म हुआ तो बुशहर से मुक्त करवा दिया गया। अगले राजा जो थे वो थे प्रीतम सिंह। तो प्रीतम सिंह के बारे में दो बातें जानने वाली हैं कि प्रीतम सिंह ने जो कौन सा आ, अंग्रेज सिख युद्ध हुआ था, ठीक है, एंग्लो सिख वार जो हुई थी उसमें अंग्रेजों की सहायता की थी। कैसे 300 सैनिक भेजे थे, अंग्रेजों की सहायता की थी। और साथ ही साथ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भी प्रीतम सिंह ने अंग्रेजों की सहायता की थी। प्रीतम सिंह के बाद अगले जो राजा हुए उनका नाम है हीरा सिंह। हीरा सिंह जो थे वो छप्पनवें राजा राणा हुए Kumarsen के। और हीरा सिंह जो एक कमजोर बुद्धि के व्यक्ति थे, जिसके चलते एक काउंसिल, एक परिषद बनाई गई, ठीक है, और जो राज्य का प्रशासन चलाती थी, तो 1874 से लेके 1896 तक, 74 टू 96, ये जो परिषद, ये जो काउंसिल थी, ये Kumarsen का प्रशासन चलाती थी, ठीक है। तो 1896 में वहाँ पे क्या हुआ, एक मेजर की नियुक्ति की गई Kumarsen में। उसके बाद जो यानी कि जो मेजर था, मैनेजर मैनेजर था, वो Kumarsen का जो राज व्यवस्था थी उसको देखते थे। 1800 कब 1895 में पहली बार Kumarsen का बंदोबस्त करवाया गया, बंदोबस्त करवाया गया 1895 में। और एक दोबारा इसका आखिरी जो भूमि बंदोबस्त हुआ था वो अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था, जिसे किसने करवाया था, जिसे करवाया था मैनेजर जो थे उस समय मंगत राम, राय साहब मंगत राम, राय साहब मंगत राम ने। किसने करवाया था? राय साहब मंगत राम ने। उसके बाद जो <clears throat> लास्ट जो राणा हुए उनका नाम था विद्याधर सिंह, ठीक है, ये लास्ट राणा हुए। और विद्याधर सिंह नौ उन्नीस सौ पंद्रह में गद्दी में बैठे और 1920 में इन्हें क्या पूर्ण अधिकार दे दिए गए इनके राज्य के, ठीक है, पूर्ण अधिकार प्राप्त हो गए। और 1927 में, पहले उन्नीस सौ सत्ता अठारह सौ सत्तानवे में जो बंदोबस्त किस किसने करवाया था, वो राय साहब मंगतराम ने करवाया था। पर 1927 में जो विद्याधर सिंह थे उन्होंने दोबारा बुशहर का, सॉरी Kumarsen का बंदोबस्त करवाया। और 15 अप्रैल 1948 को Kumarsen किसका हिस्सा बनाया गया? Kumarsen जो था वो महासू जिले का, किसका? महासू जिले का हिस्सा बनाया गया। और वर्तमान में जो Kumarsen है किसका हिस्सा है? शिमला जिला का हिस्सा है। इसके बाद ये था, ये किसके बारे में था? ये था हमारा Kumarsen के बारे में। और Kumarsen के संस्थापक कहाँ से आए थे? Kumarsen के संस्थापक आए थे गया बिहार से। अगली जो ठकुराई के बारे में हम पढ़ेंगे उसका नाम है Delath, ठीक है। तो एक ट्रिक है, दे लठ कहाँ, लठ कहाँ मारेंगे भूमि पे, ठीक है। तो जो Delath के संस्थापक थे, Delath के संस्थापक भी कीरत सिंह के वंशज थे। तो आप बोल सकते हैं तो कि Delath के संस्थापक कहाँ से आए थे? ये भी गया बिहार से आए थे। और इनका नाम किन किसी बुक में पृथ्वी सिंह लिखा है और कहीं पे प्रीति सिंह लिखा है। ठीक है, पृथ्वी सिंह या प्रीति सिंह कहाँ से आए थे? गया बिहार से आए थे। ठीक है, और ये जो छोटी छोटी टकराई इनका ज़्यादा बड़ा इतिहास नहीं है, क्योंकि ये गोरखाओं के समय के समय, गोरखा आक्रमण के समय क्या हुआ था, गोरखाओं ने जितनी भी पहाड़ी ठकुराइयाँ और रियासतें थी उनका जो इतिहास था उसे जला दिया था। तो 1810 से लेके 15 तक जो Delath थी इसके ऊपर किसका आधिपत्य रहा? गोरखाओं का आधिपत्य रहा। और 1816 में, फरवरी 1816 में Delath को बुशहर के अधीन कर दिया गया। जैसे मीन्स जो सनद वापसी की बात हुई थी उसमें Delath को किसके अधीन रखा? बुशहर के अधीन। किसके अधीन रखा गया? क्वेश्चन बन सकता है कि Delath को किसके अधीन रखा गया? बुशहर के अधीन। और 15 अप्रैल 1948 को Delath किसका हिस्सा बनाया गया? Delath महासू जिले का। और वर्तमान में जो Delath है वो किस तहसील का हिस्सा है? वो रामपुर तहसील का। वर्तमान में रामपुर तहसील का हिस्सा है और रामपुर का हिस्सा है। नेक्स्ट जो हम करेंगे वो Khaneti के बारे में। तो Khaneti के संस्थापक जो थे वो भी कीरत चंद के वंशज थे, कीरत सिंह के वंशज थे। तो ये भी कहाँ से आए थे? ये भी बिहार से ही आए थे। ठीक है, बिहार से। आज मैं जो करवा रहा हूँ वो सभी बिहार से, मतलब जो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि इसके संस्थापक कहाँ से आए थे, तो बिहार से। ठीक है, तो बिहार से आए थे। तो आप बोल सकते हैं कि कीरत सिंह के पौत्र, ये तीन भाई थे। एक का नाम था संसार चंद, संसार सिंह चंद, दूसरे का नाम था सबीर चंद और तीसरे का नाम था जयचंद। ठीक है, ये तीन भाई थे। जो संसार चंद था, संसार चंद ने किस पे यानी कि कहां रहना शुरू कर दिया? krangla. और सबीर चंद और जयचंद ने मिलकर कौन कौन सा हिस्सा? Khaneti, Kotkhai और कोटगढ़। Khaneti, Kotkhai और कोटगढ़ के हिस्से को मिलकर यानी कि चलाना शुरू किया। पर क्या हुआ, जो छठी पीढ़ी हुई सबीर चंद और जयचंद की, तो इसमें जो Khaneti के संस्थापक हैं इन्हें कौन किसे माना जाता है? सबीर चंद को माना जाता है। पर जो जब इनकी छठी पीढ़ी हुई तो छठी पीढ़ी में दो भाई थे, एक का नाम था दुनी चंद और दूसरे का नाम था अहिमल।
अहिमल चंद। इन्होंने क्या किया, राज्य पे यानी कि अपना अपना अधिकार बताया। तो इन दोनों ने कैसे बांटा, जो दुनी चंद था, दुनी चंद को मिल गई Khaneti, और Kotkhai और कोटगढ़ जो थे वो किसे मिले, वो मिले अहिमल चंद को। तो आप बोल सकते, अगले जैसे हम कोटगढ़ और Kotkhai के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें संस्थापक कौन आएंगे, अहिमल चंद। ठीक है, तो दुनी चंद को क्या मिला, Khaneti मिली। ठीक है, अहिमल चंद को कोटगढ़ और Kotkhai मिली। इसके बाद क्या एक राजा हुए, एक राणा हुए जिनका नाम था बीर सिंह। ठीक है, बीर सिंह को, बीर सिंह ने किसके साथ युद्ध लड़ा, बुशहर के साथ, जिसमें बीर सिंह हार गया और बुशहर ने जो Khaneti के काफी सारे गांवों पर जो क्षेत्र थे उनके ऊपर कब्जा कर लिया। एक राजा, एक राणा हुए जिनका नाम था रसाल चंद। ठीक है, Khaneti के एक राणा थे रसाल चंद। इनके समय में क्या हुआ, जो गोरखाओं ने आक्रमण किया था Khaneti के ऊपर, ठीक है, तो किस, इनके समय कौन आए थे, गोरखा आए थे। तो गोरखाओं का समय क्या था, 1810 से लेके 15 तक। तो जब गोरखा आक्रमण हुआ Khaneti के ऊपर, जो रसाल चंद थे वो भागकर कहाँ गए थे, बुशहर। बुशहर आप बोल सकते हैं ये किन्नौर चले गए थे। ठीक है, ये भागकर कहाँ, यानी कि किन्नौर में शरण ली थी, बुशहर में शरण ली थी इन्होंने। उसके बाद जो अगले राजा हुए राणा, राजा निकल जाता है मुंह से, आप समझ जाइए जब हम ठकुराइयों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे राणा ही होते हैं, राजा किसके होते हैं, रियासत के। ठीक है, जो अगले राणा थे उनका नाम था सरन चंद। ठीक है, जब सरन चंद यानी कि गद्दी पे बैठे तो उस समय जो बुशहर के राजा थे उनका नाम था शमशेर सिंह। जब तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि Khaneti के किस राणा, कौन सा राणा बुशहर के राजा शमशेर सिंह के समकालीन था, तो सरनचंद। और सरनचंद ने क्या किया था, सरनचंद ने खुद को यानी कि बुशहर से अपने आप को स्वतंत्र करवाया था। तो यानी कि स्वतंत्र करवाने के लिए क्या किया था, जो कर देना पड़ता था बुशहर को वो देने से इनकार कर दिया, क्योंकि बुशहर क्या थी, गोरखा युद्ध के जो Khaneti थी वो गोरखा युद्ध के बाद, अंग्रेज गोरखा युद्ध के बाद बुशहर के अधीन थी। तो खुद को स्वतंत्र करवाने के लिए सरनचंद ने जो जितने भी कर थे उनको देने से इनकार कर दिया। तो बुशहर ने एक शर्त रखी जिसके अनुसार जब कभी बुशहर में राजा का विवाह होगा तो जो Khaneti है उनको कितना 900 रुपया बार्ष यानी कि देना होगा।
जब जो टीका का जनेऊ संस्कार होगा उस समय 200 रुपया देना होगा, और जब राजा गद्दी पे बैठेगा उस समय 500 रुपया देना होगा। ये इस शर्त के साथ सरन चंद ने जो Khaneti थी उसको स्वतंत्र करवा लिया था। किससे? बुशहर से। जो Khaneti के अन, जो लास्ट राणा हुए उनका नाम था कृष्ण चंद। कृष्ण चंद क्या थे? Khaneti के लास्ट राणा थे। अब मैं बात करूं Kotkhai की, जो Kotkhai ठकुराई थी, तो Kotkhai की हमने पढ़ा कि किसने स्थापना की थी? अहिमल ने। अहिमल चंद ने। कौन कौन से हिस्से आए थे? Kotkhai और कोटगढ़। तो अहिमल चंद कहाँ से थे? गया बिहार, क्योंकि उनके पूर्वज गया बिहार से आए थे। तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि Kotkhai और कोटगढ़ के संस्थापक कहाँ से आए थे? तो कहाँ से आए थे? गया बिहार से। ठीक है। जब अहिमल चंद को Kotkhai मिली तो क्या था कि जो Kotkhai में तो इनका रहते थे, पर जो कोटगढ़ क्षेत्र था वो काफी दूर था। तो काफी दूर होने की वजह से तो जो इस क्षेत्र पर कभी बुशहर का, कभी क्योंथल का, तो कभी Kumarsen का हमला होता रहता था। तो जिसकी वजह से जो कोटगढ़ था वो कभी बुशहर और कभी क्योंथल के अधीन रहता था। ठीक है। तो बाद में क्या हुआ, जो ये जो कोटगढ़ का क्षेत्र था ये किसे दिया गया? कुल्लू के राजा को दिया गया, ताकि कुल्लू का राजा इस क्षेत्र को चला सके। पर कुल्लू के राजा ने क्या किया, इस क्षेत्र को के ऊपर अधिकार कर लिया और 10 वर्षों तक इसके बाद अधिकार किया। जब कुल्लू के राजा ने कोटगढ़ को छोड़ा तो कोटगढ़ के ऊपर किसका आधिपत्य हो गया? बुशहर का। और ये आधिपत्य कब तक चलता रहा? 1810 तक, जब तक गोरखाओं ने आक्रमण नहीं किया। जैसे गोरखाओं ने आक्रमण किया तो कोटगढ़ और Kotkhai के ऊपर गोरखाओं का अधिकार हो गया। ठीक है। अब <clears throat> गोरखा जो थे वो Kotkhai से कितना, 6000 रुपया वार्षिक कर लेते थे, 6000 रुपया वार्षिक कर लेते थे। और जब <clears throat> अंग्रेज सिख युद्ध हुआ, उस युद्ध के बाद जो Kotkhai का क्षेत्र था वो Kotkhai के राणा रणजीत रणजीत सिंह को रणजीत सिंह को वापिस सनद के रूप में दे दिया गया। और जो कोटगढ़ का क्षेत्र था, हमने पहले भी किया है, कोटगढ़ का क्षेत्र अंग्रेजों ने अपने पास रखा। और अंग्रेजों ने क्या किया था, लैंड एक्सचेंज किया था, किसके साथ? क्योंथल रियासत के साथ। क्योंथल, कोटगढ़ को क्योंथल को दे दिया था और क्योंथल से क्या लिया था, जो वर्तमान का शिमला है। ठीक है। तो लैंड एक्सचेंज हुआ था कोटगढ़ का और शिमला का। ठीक है, किस रियासत के साथ? क्योंथल रियासत के साथ।
अब रणजीत सिंह के समय क्या हुआ था, जो सनद दी गई थी उसके बाद रणजीत सिंह के बाद अगले जो राणा हुए वो भगवान सिंह हुए। और भगवान सिंह के समय जो पहले पहले पहाड़ी रियासतों के जो पॉलिटिकल एजेंट थे, जो प्रथम पॉलिटिकल एजेंट थे वो थे कैप्टन रॉस। पर भगवान सिंह जब गद्दी पे बैठे तो उस समय द्वितीय दूसरे पॉलिटिकल एजेंट कौन बने थे? मेजर पीसी कैनेडी। ठीक है, तो पीसी कैनेडी ने सिफारिश लगाई जिसके चलते जो भगवान सिंह के पास जो सनद थी उसको रद्द कर दिया गया। तो क्वेश्चन बन सकता है कि किसकी सिफारिश पर जो Kotkhai की सनद थी वो रद्द कर दी गई थी, तो पीसी कैनेडी की सिफारिश पर। और क्या हुआ कि अठारह सौ सत्ता उसके बाद 1827 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक यह क्षेत्र किसके, जो Kotkhai का क्षेत्र था वो अंग्रेजों के अधीन रहा। नेक्स्ट जो ठकुराई है वो है क्रांगला। ठीक है, क्रांगला ठकुराई हमने पढ़ा, तीन भाई थे, संसार चंद, सबीर चंद और जयचंद। तो संसार चंद ने किसकी स्थापना की थी? क्रांगला की। किसने? संसार चंद ने। अब संसार चंद क्वेश्चन बन सकता है कहां से आए थे, तो इनके वंशज जो पूर्वज थे वो कहां से थे? बिहार गया से थे। तो संसार चंद ऐसा कहां से आए थे? तो बिहार गया से आए थे। और ये जो थी ये बुशहर की करद थी, मीन्स उन्नीस सौ उन्नीसवीं शताब्दी में जो क्रांगला थी वो बुशहर का पूर्ण रूप से हिस्सा बन चुकी थी। जो नेक्स्ट ठकुराई के बारे में हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे भड़ोली। कई जगह पे भड़ोसी लिखा होता है, भड़ोली ठकुराई में इसका कोई ज्यादा इतिहास नहीं है, पर इस ठकुराई के बारे में जो उल्लेख किया है वो किसने किया था? सब एक किया था James Baillie Fraser. James Baillie Fraser कौन थे? एक यात्री थे जिन्होंने अंग्रेज गोरखा युद्ध में हिस्सा लिया था। तो इन्होंने 1815 में इस क्षेत्र का यानी कि क्या किया था, इस क्षेत्र के बारे में बताया था, आ, चर्चा बोल सकते हैं आप, उल्लेख किया था। उसके बाद जो प्रथम पॉलिटिकल एजेंट थे कैप्टन रॉस, है ना, कैप्टन रॉस ने भी भड़ोली के बारे में भड़ोली का उल्लेख किया। और पीसी कैनेडी, पीसी कैनेडी ने भी जो भड़ोली क्षेत्र है इसका उल्लेख किया था, कब? 1822 में।
और जब अंग्रेज गोरखा युद्ध हुआ था तो ये जो भड़ोली क्षेत्र था ये किसे दिया गया था युद्ध के बाद? ये दिया गया था हिंडूर के राजा रामशरण सिंह को। पर यह क्षेत्र हिंडूर नालागढ़ से काफी दूर था, जिसके चलते जो रामशरण सिंह था इन्होंने यहाँ पे शासन करने से मना कर दिया। तो अंग्रेजों ने इस क्षेत्र को किसे बेच दिया? ये बेच दिया गया था बलसन को। कितने रुपए में? पचासी सौ रुपए में। जिसके बाद जो भड़ोली क्षेत्र था वो बलसन रियासत के अधीन, जो बलसन ठकुराई थी उसके अधीन आ गया था। ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर महत्वपूर्ण पाया होगा जो आपके एग्जामों में हेल्प करेगा। और आज के बाद हम रेगुलर वीडियो अपलोड करेंगे ताकि आपका जो एच एस का एग्जाम आए उससे पहले हम आपका हिमाचल का जो हिस्ट्री है वो पूरा का पूरा खत्म कर दें। धन्यवाद।